तो आज आप लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा सात गणित का अभ्यास दो का डी। इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने कल दो का सी तक का पूरा कंप्लीट कर लिया था एक्सरसाइज। तो आज दो का डी देखेंगे तो इसको जानने के लिए इसमें कुछ बातें याद रखना ज़रूरी है, तो उसको पहले आप लोग देख लीजिए, फिर एक्सरसाइज देखते हैं। और आप लोग अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक भी करिए और शेयर भी करिए। और कुछ सोशल मीडिया के लिंक्स दिए गए हैं, जैसे इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, उस पर भी जुड़कर और हमको फॉलो कर सकते हैं। तो देखते हैं, इसमें एक बात ये आप लोग ध्यान रखेंगे, जैसे मान लीजिए कोई संख्या है, लिखा हुआ है टू का पावर माइनस थ्री, तो ऐसे लिखा हुआ तो इसको हम लोग अगर प्लस में घातांक को बदलना चाहें तो बदल सकते हैं। कैसे? इस संख्या को हम लिख देंगे एक बटे दो, ये केवल दो है, दो के नीचे एक रहता है, दो के नीचे एक रहता है, नहीं लिखा जाता है तो उल्टा कर देंगे, नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे। अगर एक बटे दो हम कर देंगे तो ये माइनस तीन है तो ये प्लस तीन इस दो पर हो जाएगा। तो ये हम लोगों को इस, इस अभ्यास में दो डी में ध्यान रखना है, इसका यूज होगा। अगर मान लीजिए ये नीचे से हम ऊपर ले जाते हैं तब भी चिन्ह बदलेगा। जैसे मान लीजिए अगर कोई संख्या दे दिया एक बटे दो पर माइनस तीन, हम इसको प्लस में बदलना चाहें तो नीचे से ऊपर ले जाएंगे, मतलब इसको भी उल्टा कर देंगे, एक बटे दो है तो दो बटे एक, दो बटे एक मतलब दो ही होगा, तो दो पर ये माइनस तीन था तो अब हो गया प्लस तीन। तो ऐसे अगर घातांक को प्लस करना रहेगा तो कर लेंगे। अगर मान लीजिए ऐसे कोई संख्या दे दिया हो, दो बटे तीन है, इस पर दे दिया है घातांक माइनस दो, हमको इसको प्लस में करना है तो क्या करेंगे, हम इसको कर देंगे तीन बटे दो, नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे, तीन बटे दो कर देंगे तो इस पर प्लस दो हो जाएगा। तो ये बात ध्यान में रखेंगे और बाकी सारा पिछला वाला जो रूल हमने बताया उसको याद रखेंगे और एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो एक्सरसाइज टू डी का पहला क्वेश्चन देखते हैं, दिया है three power four into three power five into three power minus nine का मान ज्ञात कीजिए। तो हम लोग देखते हैं, तो मान निकालने के लिए हम लोग देखते हैं रूल पहले हमने बताया था कि अगर आधार बराबर होंगे और गुणा हुआ रहेगा तो क्या करते हैं, हमने बताया था कि अगर आधार सबका बराबर हो और गुणा हुआ हो तो क्या करते हैं, घातांकों को जोड़ देते हैं एक ही आधार लिख के। तो वही हम करेंगे, तो लिखेंगे क्या, three power four plus five प्लस, अब देखिए तीनों घातांकों को जोड़ना है तो चार प्लस पाँच प्लस, अब प्लस करके यहाँ माइनस नौ है तो माइनस नौ यहाँ लिख लेंगे ऐसे। थोड़ा सा और सॉल्व जब करेंगे तो थ्री पावर फोर और प्लस फाइव करेंगे तो नाइन हो जाएगा। यहाँ जब दो चिन्ह एक पास रहता है तो दोनों का गुणा कर देते हैं तो प्लस और माइनस का गुणा माइनस हो जाएगा, ये नाइन। तो अब देखिए हो जाएगा क्या, three power nine minus nine यानी कि थ्री पावर हो जाएगा, नौ में से नौ घटाएँगे तो ज़ीरो। और हमने बताया था किसी भी संख्या पर ज़ीरो रहेगा तो उसका मान हो जाएगा एक, तो एक यही हमारा आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं है, रूल याद रखेंगे और आसानी से इसको सॉल्व करते जाएँगे। इसको देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। अब यहाँ हम लोग देखते हैं तो देखिए आधार इसका और इसका बराबर है और गुणा हुआ है, लेकिन इसका आधार नहीं बराबर है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तीनों का आधार बराबर करेंगे, तभी तो हम लोग रूल लागू कर सकते हैं क्या, कि जब आधार बराबर हो और गुणा हुआ हो तो घातांकों को जोड़ते हैं। लेकिन यहाँ देखिए दो बट्टे तीन, दो बट्टे तीन है, लेकिन यहाँ नहीं है दो बट्टे तीन, तो इसको भी हम लोग पहले दो बट्टे तीन बनाएँगे। तो देखिए क्या करते हैं, इसको पहले लिख लेंगे दो बट्टे तीन का स्क्वायर गुणे इस चार बटे नौ को देखिए चार होता है दो का स्क्वायर, मतलब चार को हम लोग लिख सकते हैं ऐसे दो गुणे दो लिख सकते हैं, दो गुणे दो या दो पर दो लिख सकते हैं। ये दो, दो पर ये एक दो बार है तो दो के ऊपर दो हम लिख दिए चार को। नौ है इसी तरह से नौ को हम लोग लिख सकते हैं, नौ को तीन गुणे तीन, तीन तीन नौ होता है, या इसी को हम घात रूप में लिखते हैं तीन पर दो। ये दो, दो बार है, देखिए एक तीन है, एक एक दो बार है तो तीन के ऊपर दो। तो ऐसे हम इसको पहले कर लेंगे। तो देखिए चार को हम लिख सकते हैं दो का स्क्वायर, ये भी चार ही है, बटे नौ को हम लिख सकते हैं क्या, तीन का स्क्वायर, मतलब तीन पर दो। तीन पर दो का मतलब क्या हुआ, तीन को दो बार लिख के गुणा करना है तो तीन तीन के नौ ही होगा। तो चाहे नौ लिखा रहे चाहे तीन का स्क्वायर लिखा रहे, बात एक ही हुआ। और इसके ऊपर ये जो दो लगा उसको लगाएँगे। अब ये गुणा है दो बटे तीन पर माइनस चार लिखा हुआ है, ऐसे लिख लेंगे। अब थोड़ा सा और जब सॉल्व करेंगे तो ये दो बटे तीन पर दो है गुणे, यहाँ देखिए इसको हम लोग दो पर भी दो, तीन पर भी दो है, तो ऐसे लिख सकते हैं दो बटे तीन पर देखिए दोनों पर दो है, इस पर भी दो, इस पर भी दो, तो हम इसको लिख सकते हैं ऐसे, मतलब एक ही में दो पर भी दो है। ब्रैकेट के बाहर लिखने का मतलब क्या होता है कि इस पर भी दो है, इस पर भी दो है, और एक और ब्रैकेट लगा लेंगे यहाँ, क्योंकि इसको भी हमको लिखना है। अभी हमने इसको लिखा, दो अलग अलग है तो दोनों को हमने एक में लिख दिया, और ये वाला भी घातांक यहाँ लिखेंगे और गुणे यहाँ लिख देंगे दो बटे तीन पर माइनस चार। अब और साल्व जब हम करते हैं तो यहाँ लिखते हैं, देखिए इधर लिख रहे हैं हम, यहाँ के बाद से इधर, तो देखिए दो बटे तीन पर दो है, तो यहाँ हम लिख देंगे दो बटे तीन पर पावर दो है गुणे, यहाँ देखिए हम लोग लिखेंगे दो बटे तीन पर, जब दो घातांक रहे तो दोनों का गुणा कर देते हैं, तो दो दूना चार हो गया, हमने दो बटे तीन में इसको बदल लिया, गुणे दो बटे तीन पर ये पावर है माइनस चार। अब हम लोग जानते हैं जब आधार देखिए बराबर हो गया सबका, गुणा हुआ है तो घातांकों को जोड़ लेते हैं एक आधार लिख कर, तो एक ही दो बटे तीन लिखेंगे और इसको प्लस इसको प्लस ये माइनस चार इसको लिख लेंगे। तो देखिए जब जोड़ेंगे तो दो बटे तीन पर पावर हो जाएगा चार और दो जोड़ेंगे तो छः, और यहाँ प्लस माइनस का गुणा माइनस चार, तो देखिए हो जाएगा दो बटे तीन पर पावर छः में चार जाएगा दो। तो या तो हम ऐसे आंसर लिख सकते हैं दो बटे तीन का पावर दो, नहीं तो थोड़ा सा और बढ़ाएंगे तो क्या दो को भी दो बार तीन को भी दो बार ऐसे भी कर सकते हैं, दो दूना चार बटे तीन का स्क्वायर मतलब तीन का गुणा दो बार करना है, तीन गुणे तीन मतलब नौ होगा, तीन दूना छः नहीं करना है, गलत हो जाएगा, तीन पर दो का मतलब तीन को दो बार लिखना है तब गुणा करना है। तो ऐसे लिख सकते हैं आंसर, या तो ऐसे लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये आप लोगों को नहीं लिखना है, ये रफ का काम है। तो तीन नंबर क्वेश्चन और चार नंबर क्वेश्चन दोनों विकल्प वाले हैं, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही होगा उसी पर टिक लगा देना है। तो देखते हैं दिया है one upon two power minus two into two power two का मान होगा, तो हम लोग पहले रफ पर इसको सॉल्व करके देखेंगे कि मान कितना होगा। तो इसको देखते हैं, जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ हम सॉल्व करके आप लोगों को दिखा रहे हैं इसको, या यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं, देखिए यहाँ पर हम दिखा रहे हैं इसको सॉल्व करके।
तीसरे वाले को। देखिए one upon two power minus two है तो इसको हमने बताया कि जब प्लस में बदलना रहेगा घातांक को तो क्या करेंगे, नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे कर देंगे तो दो ऊपर जाएगा, एक नीचे एक नीचे नहीं लिखा जाता है, मतलब दो ही रहेगा, तो दो का पावर हो जाएगा दो, माइनस में है प्लस में हो जाएगा, और गुणे दो का पावर दो। तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए दो का पावर दो और दो का पावर दो, इसका मतलब क्या हुआ, या तो गुणा कर दें या तो देखिए आधार बराबर है तो घातांकों को जोड़ देंगे। देखिए आधार बराबर है तो घातांकों को जोड़ देंगे, दो प्लस दो तो हो जाएगा दो का पावर दो और दो चार। अब दो का पावर चार का मतलब मान क्या हुआ है, इसको ऐसे लिखेंगे, दो को चार बार लिखना है, एक दो तीन चार। देखिए गुणा कर लेंगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, तो हमारा सोलह देखिए जो ऑप्शन है चार नंबर, तो चार पर टिक लगाएँगे। ये रफ पर बस चेक करना है ऐसे। चार नंबर को हम लोग चेक करते हैं, देखिए तीन का पावर माइनस दो है और तीन का पावर पाँच है, तो ये माइनस दो को प्लस में जब करना है तो देखिए तीन के नीचे एक है तो उल्टा हम लोग कर लेंगे, तो एक बट्टे तीन पर हो जाएगा क्या, एक बट्टे तीन पर हो जाएगा प्लस दो और गुणे तीन का पावर हो जाएगा पाँच। यहाँ देखिए ये तीन के नीचे एक है, सभी संख्याओं के नीचे एक रहता है, तो एक ऊपर ले जाएँगे तो एक ऊपर गया और तीन पर माइनस दो था तो नीचे आया तो तीन पर दो हो गया प्लस में, और गुणे तीन पर पाँच है ऐसे ही रहेगा। तो अब देखिए इसको सॉल्व जब करेंगे तो एक बटे तीन पर दो का मतलब तीन को दो बार लिख के गुणा करना है तो तीन तीन के नौ हो जाएगा और गुणे तीन पर पाँच है, तीन पर पाँच का मतलब तीन को ऐसे पाँच बार लिख के गुणा करना है। देखिए तो देखिए ये नौ है, हम लोग जानते हैं ऊपर नीचे का संख्या कट जाता है, तीन तीन नौ और एक तीन से एक तीन। तो देखिए ऊपर क्या बचा, नीचे कुछ नहीं बचा है, तीन तीन और तीन, तीन तीन नौ तीन के सत्ताईस, तो सत्ताईस बचा है, ये आंसर हो गया। देखते हैं सत्ताईस, तो चार नंबर वाला ऑप्शन इसका भी सही है। तो ये रफ का काम होगा, रफ पर चेक करेंगे और सही वाले कॉपी में ऐसे लिख के टिक लगा देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हम लोग पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, दिया है निम्नांकित को सरल कीजिए। इसमें चार क्वेश्चन दिए हुए हैं तो बारी बारी से हम लोग सबको देखेंगे। दो क्वेश्चन हमने यहाँ लिखा हुआ है, दो अभी फिर से हम सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन इसमें देखते हैं, दिया है one upon three power minus two into three power two और भाग करके दिया है थ्री पावर माइनस थ्री। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इस माइनस को प्लस में बदल लेते हैं। तो हम लोग जानते हैं एक बटे तीन है तो नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे करेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा। तो एक ये नीचे का ऊपर जब ले जाएँगे तो तीन होगा और बटे एक होगा तो एक नीचे नहीं लिखते हैं तब भी एक माना जाता है, तो तीन पावर दो हो जाएगा और गुणे ये भी तीन का पावर दो और ये भाग करके है तीन पावर माइनस तीन। अब हम लोग जानते हैं, देखिए आधार सबका बराबर है, तो पहले हम लोग भाग करते हैं फिर गुणा। हमने पहले अभ्यास में बताया था, पहले भाग को सॉल्व करते हैं फिर गुणा को। तो हम लोग लिखते हैं इसको तीन का पावर दो गुणे। अब जानते हैं जब आधार बराबर रहता है और भाग हुआ रहता है तो घटाते हैं, इस पहले वाले घातांक से दूसरा वाला घातांक घटाते हैं। तो हम लोग तीन का पावर लिखेंगे दो और घटाएंगे उसमें से माइनस करेंगे कितना, माइनस तीन। तो माइनस तीन यहाँ लिख देंगे। थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे तो तीन पर दो गुणे तीन पर दो, और ये दोनों चिन्ह माइनस माइनस का जब गुणा करेंगे तो प्लस तीन हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा देखिए तीन का पावर दो गुणे तीन का पावर दो और तीन जोड़ लेंगे तो पाँच। अब हम लोग जानते हैं जब आधार बराबर होता है और गुणा हुआ रहता है तो घातांकों को जोड़ देते हैं एक ही आधार लिख के। तो एक आधार लिखेंगे और घातांकों को जोड़ेंगे दो प्लस पाँच, तो तीन का पावर हो जाएगा पाँच और दो सात। अब या तो ये आंसर लिख सकते हैं या तो ये आंसर लिख सकते हैं, नहीं तो तीन को ऐसे तीन पर सात का मतलब तीन को ऐसे सात बार लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात बार लिख लेंगे और इसका गुणा कर देंगे। तो अब हम लोग ये सेकेंड क्वेश्चन हल करके देखते हैं। यहाँ देखिए हल करेंगे तो सात का पावर चार है, ऐसे लिख देंगे गुणा। अब देखिए एक बटे सात पर तीन है, हमको घात सात सात ये जब आधार है तो हमको सात में बदल लेना है, तो सात एक बटे सात है, सात बटे एक करेंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। सात बटे एक तो एक नीचे नहीं लिखते हैं, केवल सात रह जाएगा, इस पर माइनस तीन कर देंगे और भाग करके सात लिख देंगे। अब देखिए पहले हम लोग भाग को हल करते हैं, तो ये सात पर चार गुणे ऐसे रहने देंगे, सात पर माइनस तीन भाग करके यहाँ देखिए सात का पावर एक रहता है, एक एक यहाँ लिख लेंगे। अब देखिए भाग में घातांक को घटाते हैं तो सात पर चार है गुणे सात पर ये माइनस तीन और उसमें घातांक घटा लेंगे, ये माइनस एक हो जाएगा। तो सात पर चार है गुणे सात पर जब दो संख्या माइनस में है तो माइनस लगा के जोड़ देते हैं, माइनस तीन माइनस एक माइनस चार हो जाएगा। अब देखिए जब आधार बराबर है गुणा हुआ तो घातांकों को जोड़ते हैं, एक आधार लिखेंगे और घातांकों को जोड़ लेंगे तो चार और प्लस माइनस जब चार लिखेंगे तो ये माइनस चार ही रहेगा। तो सात का पावर चार में चार घट जाएगा जीरो। तो किसी भी संख्या पर जीरो का मान एक होता है तो एक आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो हम लोग ये तीन नंबर और चार नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बारी बारी से हल करेंगे तो इसको हल करते हैं। देखिए बीच में प्लस है, गुणा और भाग नहीं है तो इसको ऐसे हल करेंगे, तीन पर जीरो, किसी भी संख्या पर जीरो का मान एक हो जाता है तो एक लिख लेंगे। प्लस यहाँ हम लोग जानते हैं अगर माइनस को हम प्लस में बदलते हैं तो ये तीन के नीचे एक रहता है तो ऊपर जाएगा तो नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे, तो एक बट्टे तीन हो जाएगा पर एक, तो चाहे एक लिखें या न लिखें, एक नहीं लिखेंगे तब भी बात वही है घातांक में। यहाँ प्लस ये देखिए एक बट्टे जब करेंगे एक बट्टे तो तीन पर हो जाएगा, ये माइनस दो था तो प्लस दो हो जाएगा, यहाँ एक रहेगा, एक नहीं लिखेंगे तब भी बात वही है, एक माना जाएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा एक प्लस एक बट्टे तीन प्लस एक बट्टे तीन पर दो का मतलब तीन को दो बार लिखना है, ऐसे तीन को दो बार लिखना है, गुणा कर लेना है, तो तीन तीन के नौ, इसका मतलब हो गया नौ, ये नहीं लिखना है। तो अब ऐसे हो गया, किसी भी संख्या के नीचे एक रहता है हम जानते हैं। तो देखिए ये जब प्लस में है और बटे में संख्या रहे तो हम समझ जाएंगे, प्लस और माइनस में और बटे में रहे तो समझ जाएंगे कि इसको लौसा लेकर हल करना है। लौसा लेना आप लोग जानते हैं, एक तीन और नौ नीचे वाले संख्या का लौसा लेंगे तो नौ ही होगा। नीचे वाले संख्या से इसमें भाग करते हैं तो एक से नौ में भाग करेंगे तो नौ बार में जाएगा, जो आता है उसका ऊपर में गुणा, तो नौ का एक में गुणा यहाँ नौ होगा। प्लस लगाएंगे, तीन से नौ में भाग करेंगे तो तीन बार में कट जाएगा, जो तीन आएगा उसका ऊपर में गुणा तो तीन एक कम तीन होगा। प्लस नौ से नौ में भाग करेंगे एक बार में जाएगा, एक का एक में गुणा एक ही होगा। अब हम लोग इसको जोड़ लेंगे, देखिए नौ तीन बारह एक तेरह बटे नौ, यही आंसर हो जाएगा, कुछ नहीं करना है। यहाँ देखते हैं, इसको हम लोग यहाँ से हटा देंगे। यहाँ देखिए जब सॉल्व करेंगे तो दो घातांक है तो दोनों का एक में गुणा कर लेंगे तो तीन का पावर तीन तीन के नौ हो जाएगा, ये भाग लिखेंगे। यहाँ देखिए तीन का पावर पच्चीस है गुणे, यहाँ तीन का पावर दो घातांक रहेंगे तो दोनों का गुणा कर देते हैं तो चार चौको सोलह। अब देखिए आधार सबका बराबर है तीन तीन तीन, तो आधार बराबर है तो पहले हम लोग भाग हल करेंगे फिर गुणा। तो भाग में हम क्या होता है घटाते हैं, पहले वाले घातांक से दूसरा वाला, एक ही आधार लिखते हैं और पहले वाले घातांक से दूसरा वाला घातांक घटाते हैं और गुणे ये तीन का पावर सोलह ऐसे लिख लेंगे।
अब देखिए तीन का पावर हो जाएगा, जब घटाएँगे तो देखिए जो बड़ा होता है उसी का चिन्ह लगाते हैं, पच्चीस नौ में पच्चीस बड़ा उसका चिन्ह माइनस है तो माइनस लगा लेंगे, पच्चीस में से नौ जब घटाएँगे तो सोलह होगा और गुणे ये तीन का पावर सोलह है। अब देखिए जब आधार बराबर रहता है, देखिए तीन तीन बराबर है तो घातांक और गुणा हुआ रहा तो घातांकों को जोड़ते हैं, तो हम लोग एक ही आधार लिख के जोड़ेंगे माइनस सोलह और प्लस सोलह कर लेंगे तो हो जाएगा। देखिए सोलह में सोलह घटाएंगे तो जीरो, तीन का पावर जीरो, और किसी भी संख्या पर हम लोग जानते हैं जीरो का मान एक हो जाता है तो एक आंसर हो जाएगा। तो ये आज दो का डी में पांच क्वेश्चन तक आप लोगों का कंप्लीट हो गया। तो आज तक के लिए बस इतना ही। अब आप लोग ये दो डी का पार्ट टू कल देखेंगे।